नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel mister 360 Gupta पे। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों, इस वीडियो के अंदर रोमानिया टी टेन लीग के आज के दिन के तीसरे मुकाबले की, जो यहाँ पे खेला जाएगा team A C C B versus team C L J के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको इस मैच की कंप्लीट एनालिसिस करके दूंगा और आपको बताऊंगा कि इस मुकाबले में कौन से प्लेयर्स आपके लिए बेस्ट रहेंगे स्मॉल लीग के लिए और कौन से प्लेयर्स आपके लिए बेस्ट रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए। तो बस आपको वीडियो कंप्लीट वॉच करनी है, पूरी देखनी है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हैं। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप्स या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अभी के समय दोस्तों बारह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगह पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले चलते हैं स्कोर कार्ड की ओर, जहां पर मैं आपको दोनों टीम्स के लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बारे में बता देता हूं। तो बात की जाए वेन्यू की, तो मैच खेला जाएगा मोरा मोआरा वेलेस्की क्रिकेट ग्राउंड पे साढ़े तीन बजे दोपहर के समय। दोनों टीम्स की पॉइंट पोजीशंस की बात की जाए तो यहाँ पे ACCB की टीम फोर्थ पोजीशन पे चार मुकाबलों में एक ही मुकाबला जीती है, तीन हारी है और क्लच की भी टीम अपने दो मुकाबलों में दोनों मुकाबले हारी है। तो देखा जाए तो दोनों टीम्स काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हैं और दोनों टीम्स को जीत की ज़रूरत है। तो यहाँ पे ACCB की टीम ने फिर भी एक मैच जीता है, जबकि CLJ की टीम ने तो एक भी मैच नहीं जीता, लेकिन इन्होंने मैचेस भी कम खेले। तो आप दोनों टीम्स के फिफ्टी फिफ्टी चांसेस मान सकते हो विन करने के। तो एक बार दोनों टीम्स के लास्ट मैच के स्कोर कार्ड को भी चेकआउट कर लेते हैं। ACCB अपना दोस्तों लास्ट मैच नौ विकेट से हार कर आई है, तो आप समझ सकते हो कि किस तरीके की बॉलिंग इनकी रही। तो इस मैच में इनकी टीम ने सबसे पहले बल्लेबाजी की दस ओवर के अंदर सत्तासी रन बनाए आठ विकेट के नुकसान पे। जब बारी आती है इस टारगेट को डिफेंड करने की तो ऐसा ये कर नहीं पाते। इनके अपोनेंट इनके दिए गए टारगेट को छठे ओवर के अंदर ही चेस कर देते और ये सिर्फ उनका एक ही विकेट गिरा पाते हैं। तो इनकी ओर से दोस्तों यहाँ पे गोहर मनन ओपन करने आते हैं सेरियल सोहेल के साथ। गोहर मनन दोस्तों यहाँ पे एक गेंद खेलकर बिना खाता खोले आउट हो जाते हैं और सेरियल सोहेल भी दोस्तों यहाँ पे अट्ठारह गेंदों पे छब्बीस रन बनाते हैं। नंबर तीन पे दोस्तों इन्हीं की टीम से अब्दुल आसिफ आते हैं जो कि पाँच गेंदों पे एक, असद अब्बास इस टीम के कैप्टन है और ये यहाँ पे आठ गेंदों पे पंद्रह, समीउल्लाह दोस्तों दो गेंदों पे बिना खाता खोले रहते हैं, रजनीश घई दोस्तों पंद्रह गेंदों पे उन्नीस, ए कार्तिकेयन दोस्तों दो गेंदों पे दो, सैयद उल्ला दोस्तों पाँच गेंदों पे दो, मोहम्मद जकारिया चार गेंदों पे छः और अरफान महमूद दोस्तों एक गेंद पे बिना खाता खोले रहते हैं। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों यहाँ पे गोहर मनन, सेरियर सोहेल, अब्दुल आसिफ, असद अब्बास। तो ये चार जो बैट्समैन है वो इनकी ओर से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी अगर मैं बात करूँ उनकी गेंदबाजी की तो उनकी ओर से अब्दुल आसिफ ने दो ओवर की गेंदबाजी की, काफ़ी ज़्यादा महंगे साबित हुए, विकेट भी नहीं मिला इनको। समीउल्लाह ने एक ओवर के अंदर पंद्रह रन दिए, विकेट लेस रहे।
पुबुदु नीलंगा ने एक ओवर के अंदर एक विकेट निकाला, सईद उल्ला ने एक ओवर के अंदर बाईस रन दिए, ये भी विकेट लेस रहे और अरफान महमूद ने भी यहाँ पे दो गेंदें की और ये भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो महंगे रहे, इक्कीस की इकॉनमी इनकी दूसरी गेंद पे दिखाई दे रही है। तो इनके जो मेन बॉलर है वो समीउल्ला, सईदुल्ला और यहाँ से अब्दुल आसिफ़ी हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इनके दोस्तों ओपोनेंट टीम की। अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पे टीम क्लच की, पिछला मुकाबला सात विकेट से हार कर आए हैं। इनकी भी टीम ने सबसे पहले बल्लेबाजी की, दस ओवर के अंदर अस्सी रन बनाए छः विकेट के नुकसान पे। जब बारी आती है इस टारगेट को डिफेंड करने की तो इसको डिफेंड नहीं कर पाते हैं। अपोनेंट इनके दिए गए टारगेट को दसवें ओवर के अंदर ही चेस कर देते हैं और ये सिर्फ उनके तीन विकेट ही गिरा पाते हैं। तो इनकी ओर से सात्विक नदी गोतला ओपन करने आते हैं आनंद राज सेकरा के साथ। सात्विक नदी गोतला ने दस गेंदों पे चौदह, आनंद राज सेकरा ने एक गेंद बिना खाता खोले रहे। नंबर तीन पे इन्हीं की टीम से वसु सैनी आते हैं जो कि छः गेंदों पे चार, गौरव मिश्रा तेईस गेंदों पे सत्ताईस, रवि सोलह पे उनतीस, निशांत देवरे दो गेंदों पे एक और अरुण कुमार जो कि इस टीम के कैप्टन है ये यहाँ पे दो गेंदों पे तीन रन बनाते हैं। तो इनकी ओर से जो इनके इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों यहाँ पे सात्विक नदी गोतला, आनंद राजशेखरा, वसु सैनी, गौरव मिश्रा और यहाँ पे दोस्तों निशांत देवरे इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इनकी ओर से। बाकी मैं बात करूँ इनकी गेंदबाजी की तो इनकी ओर से देखिए दोस्तों गौरव मिश्रा सबसे सफल गेंदबाज रहे, दो ओवर की गेंदबाजी की, दो विकेट निकाले। रवि यादव तो दोस्तों यहाँ पे विकेट ले जाते हैं, सोहेल शेख भी विकेट ले जाते हैं, वसु सैनी भी दो ओवर के अंदर उन्नीस रन देते हैं, इकॉनमी ठीक ठाक रहती है लेकिन विकेट नहीं निकाल पाते हैं। सैफी अहमद भी दो ओवर के अंदर एक विकेट और यहाँ पे निशांत देवरे ने भी एक ओवर की गेंदबाजी की, मात्र इन्होंने छः रन दिए। तो देखा जाए तो जो इनके मेन बॉलर्स रहेंगे वो निशांत देवरे हैं जो कि बैटिंग बॉलिंग कर लेते हैं, साफ़ी अहमद बैटिंग बॉलिंग कर लेते हैं, वासु सैनी बैटिंग बॉलिंग कर लेते हैं और गौरव मिश्रा। तो ये चार जो है वो इनके इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे। बाकी जो इनका पहला मैच था वहाँ पर भी इनको दोस्तों पाँच विकेट से हार का सामना करना पड़ा था। इस मैच में भी इनकी टीम ने दस ओवर के अंदर नब्बे रन बनाए थे और टॉप स्कोरर नदी गोतला थे और निशांत देवरे ने इनका काफ़ी अच्छा साथ दिया था लास्ट के ओवर्स में। इसके अलावा जब इनकी बारी आई थी गेंदबाजी की तो यहाँ पे आप देखिएगा कि साफ़ी अहमद को सिर्फ एक ओवर मिला था, बाकी रवि आतापातू ने दो विकेट निकाले थे, सूखी शाही को एक विकेट मिला था और एक विकेट यहाँ पे गौरव मिश्रा को मिला था। तो देखा जाए साफ़ी अहमद का एक मैच में जो पहला मैच था वहाँ पे एक ओवर, दूसरे मैच में इनको दो ओवर जब मिले तब इन्होंने विकेट निकाला। तो थोड़े से अनप्रिडिक्टेबल हैं कि इनको कितने ओवर की बॉलिंग मिलेगी। तो उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक नहीं किया आपने अभी तक तो मेरे भाइयों वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लीजिए। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप्स या टॉस के बाद या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अभी के समय बारह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगह पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले चलते हैं अब ऐप की ओर, जहां पर आपको दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं।
तो बात कीजिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो आपको यहाँ पे चार विकेट कीपर नज़र आएंगे, नदी गोतला, अब्बास, गोल और यहाँ पे सोहेल। इन चारों विकेट कीपर्स में से जो आपके लिए इंपॉर्टेंट विकेट कीपर यहाँ पे रहेंगे वो दोस्तों यहाँ पे नदी गोतला रहेंगे, क्योंकि ये भी अपनी टीम के लिए इंपॉर्टेंट बैट्समैन है और यहाँ पे ए अब्बास ये भी अपनी टीम के लिए इंपॉर्टेंट बैट्समैन है। तो यहाँ पे हम दोनों बैट्समैन को पिक कर लेते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये दोनों अपनी टीम के लिए विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, तो वहाँ से भी आपको पॉइंट दे सकते हैं। लेकिन अगर हमें आगे कोई अच्छा ऑलराउंडर या फिर कोई अच्छा बॉलर जो कि हमें लगता है कि वो मुझे किसी ए विकेट कीपर से ज़्यादा पॉइंट देगा, तब हम उस कंडीशन में यहाँ पे ए अब्बास को अपनी टीम से ड्रॉप कर देंगे, क्योंकि ए अब्बास बैटिंग कर रहे हैं नंबर तीन पे, नदी गोतला ओपन कर रहे हैं, तो ओपनर पे रिस्क नहीं लूँगा टी टेन में, तो मैं अब्बास को यहाँ से ड्रॉप कर दूंगा अभी के लिए। तो मैं दोस्तों यहाँ पे दोनों विकेट कीपर्स को अपनी टीम में पिक करके चलूँगा। बात की जाए बैटिंग की तो गौहर मनन, इनका आप ये रिकॉर्ड इस सीज़न का रिकॉर्ड छोड़ दीजिए, अभी दो या तीन ही मैचेस, चार मैचेस खेले इन्होंने। इनका आप जाके दो हज़ार इक्कीस का देखिए, बीस का देखिए, वहाँ पे आप जाके इनका रिकॉर्ड देखिए, हर एक मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर देते हैं। ऐसे बैट्समैन है कि बॉलर डरते हैं इनके आगे बॉलिंग कराने से, लेकिन इस सीज़न पता नहीं इन्हें क्या हो गया है कि दस से ज़्यादा रन भी नहीं बना पा रहे हैं। बाकी काफ़ी हार्ड हिटर बैट्समैन है। आप देखिएगा कि आने वाले मैचेस में हो सकता है कि फॉर्म में आ जाएँ और अच्छा परफॉर्म कर जाएँ। इसके अलावा तरनजीत सिंह भी कल कोई भी मैच नहीं खेले थे, जो हो सक जिस कारण से इनकी टीम कमज़ोर मुझे नज़र आई है, क्योंकि अगर तरनजीत सिंह खेलेंगे तो इनको एक प्रॉपर बैट्समैन भी मिल जाएगा और एक अच्छा बॉलर भी मिल जाएगा, यानी कि कंफर्म है कि इनकी विन टीम के विन करने के चांसेस बढ़ जाएंगे, फिफ्टी परसेंट चांसेस इनकी टीम के बढ़ जाए अगर टी सिंह खेलेंगे। बाकी ये नहीं खेलेंगे तो इनकी जहाँ पे आर घई को भी करेंगे और यहाँ पे आसिफ को भी करेंगे, जो कि अपनी टीम के लिए बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर देते हैं। बाकी यहाँ पे कार्तिकेयन भी अच्छे बैट्समैन हैं, आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो, लेकिन जो भी अभी तक मैचेस खेले इतना अच्छा रहा नहीं है इनका सीज़न ये। इसके अलावा नीचे भी शाह कितने इंपॉर्टेंट रही हैं, से कितने इंपॉर्टेंट रहे और ना ही यहाँ से ए राज सेकरा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो बैटिंग सेक्शन से जो तीन इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहने वाले हैं वो दोस्तों यहाँ पे जी मनन, आर गई, ए आसिफ रहने वाले हैं, तो हम दोस्तों यहाँ पे इनको ही पिक करके चलेंगे। बात की जाए ऑलराउंडर सेक्शन की तो गौरव मिश्रा इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग कर लेते हैं। एन देवरे इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग कर लेते हैं। इसके अलावा यहाँ से समीउल्ला इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी वसु सैनी भी की लास्ट के मैचेस में फ्लॉप रहे हैं, ना ही बैटिंग से कुछ कर पाए हैं, बॉलिंग काफ़ी अच्छी करा रहे हैं, इकॉनमी अच्छी रहती है लेकिन विकेट नहीं निकाल पा रहे हैं, जिस कारण से मैं दोस्तों यहाँ पे इनको भी करके नहीं चलूँगा। इसके अलावा यहाँ पे देखिए आपके सामने सुल्ला की पीके, ये भी एक अच्छा प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग कर लेता है, लेकिन इनका भी ये सीज़न इतना कुछ खास जा नहीं रहा है, तो ऑलराउंडर सेक्शन में तीन ही ऑलराउंडर्स को पिक करेंगे। बाकी बात आई दोस्तों बॉलिंग की, तो एस सिंह दोस्तों लास्ट के कुछ मैचेस नहीं खेले हैं। बाकी साफ़ी अहमद ने कल दो मैच खेले, जिसमें एक मैच में इनको एक ओवर की बॉलिंग मिली जहां पे इनको विकेट नहीं मिला। दूसरे मैच में इन्होंने दो ओवर की बॉलिंग की जहां पर इनको ये विकेट मिल गया, यानी कि थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल है इनका कि इनको बॉलिंग मिलेगी या नहीं मिलेगी। दूसरे जो हमारे सेफ ऑप्शन रहेंगे वो यहाँ पे आर आता पातू हैं, जिन्होंने पहले ही मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था। दूसरे मैच में भी इन्होंने ये विकेट निकाला, यानी कि विकेट टेकर बॉलर हैं, विकेट निकाल कर दे देंगे आपको।
लेकिन जो तीसरे प्लेयर हैं जैसे कि यहाँ पे नीलंगा, ये अपना पहला ही मैच खेले थे, वहाँ पर इन्होंने एक ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट निकाला था। तो आप इनको ट्राई करना चाहते हो या फिर एस शाही को, जिन्होंने पहले मैच में आके बॉलिंग की थी और इनको डेथ ओवर दिया गया था बॉल कराने के लिए, एक स्पिनर है फिर भी इनको डेथ ओवर दिया गया, दूसरे मैच में इनको बॉलिंग ही नहीं दी गई। बाकी अगर एस सिंह खेलेंगे तो मैं सिंह को पिक कर लूँगा, बाकी मैं नीलंगा के ही साथ जाऊँगा क्योंकि इनके बॉलिंग के चांसेस तो हैं, जिनके बॉलिंग के चांसेस ही नहीं हैं उनको पिक करना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है हमारे लिए। तो हमारी देखा, जैसे मैंने आपको बताया था कि ACCB एक चार मैच खेल के आई और एक मैच जीत कर भी आई है, तो मैंने छः प्लेयर इनकी टीम से पिक किए हैं और यहाँ पे पाँच प्लेयर मैंने यहाँ पे CLJ team की ओर से पिक किए हैं। कॉम्बिनेशन की अगर मैं बात करूँ तो मैंने यहाँ पे दो विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर्स, तीन बॉलर्स का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। अब बात की जाए अगर कैप्टन एंड वाइस कैप्टन किसको बनाए, तो कैप्टन हमारे अब्दुल आसिफ रहेंगे और वाइस कैप्टन दोस्तों हमारे यहाँ पे जी मिश्रा रहेंगे। बाकी आप चाहो तो इसको अपोजिट भी कर सकते हो, काफ़ी लोगों ने जी मिश्रा को अपनी टीम में कैप्टन भी बनाया क्योंकि कल दो मैचेस खेले, दोनों मैचेस में इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया। लेकिन आपको मैं बता दूं ए आसिफ काफ़ी कमाल के प्लेयर, आप इनकी परफॉर्मेंस यहाँ पे देख सकते हो इन दो मैच के अंदर। कल ये फ्लॉप रहे थे दोनों मैचेस में, आज हो सकता है कि दोनों मैच में ये हिट हो जाए और जी मिश्रा फ्लॉप हो जाए। बाकी अगर आप मेरी इस टीम में कोई चेंजेस करना चाहते हो वो यही है कि किसी एक विकेट कीपर की आप जगह पर यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में वासु सैनी को पिक कर लो। तो मैं यहाँ पे अब्बास की जगह पर वासु सैनी को पिक करके चलने वाला हूँ जी। ये मेरा खुद का रिस्क है, अगर आप सेफ जाना चाहते हो तो जा सकते हो। हमारी दोस्तों अब टीम जो है वो यहाँ पे रेडी हो गई है, इसको सेव कर देते हैं और आप लोग एक बार हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लीजिए। सेम टीम के साथ दोस्तों आप लोग स्मॉल लीग ज्वाइन कर सकते हैं और सेम टीम के साथ दोस्तों आप लोग ग्रैंड लीग ज्वाइन कर सकते हैं। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लें और जहाँ पर भी आप लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हो वहाँ पर जाकर दोस्तों आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर हमारी इस टीम से मान लीजिए कोई भी प्लेयर नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद, या दोस्तों जो हमारी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अभी के समय बारह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन है और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहें तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आओ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लीजिएगा। तो मिलेंगे आप सभी लोगों से जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जितने भी मैचेस हों जहाँ भी आप लोग इन्वेस्ट करें ऑलवेज विन करें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में एक और नए मैच को कवर करते हुए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।